Assalamualaikum welcome to student tube आज की इस लेक्टर में चप्टर 7 आइकॉम पार्ट 1 बिजनेस मैद बुखे शाहिद जमाल की चप्टर है मैट्रिस एंड डिटर्मिनेंट कुछन है हमाई पास A मैट्रिक्स भी मैट्रिक्स और जो दोनों है वो 3x3 में है तो इसका इंवर्स निकालना है तो पहले लेते हं 2 को तो अंदर आ जाएगा 2 1 1 2 फिर लेंगे माईनश का 1 तो अंदर आ जाएगा 3 1 2 2 फिर लेंगे प्लस का 1 तो आ जाएगा 3 2 2 1 ठीक है तो 2 इसी तरह से रहा ले 17 जासे 3 2 जा 6 6-2 वन जा 2, plus 1, तो यह 3 वन जा 3, minus 2, 2 जा 4, so 2, यह 4 minus 1 is 3, minus 1, 6 minus 2 is 4, plus 1 और यह हो गए minus का 1, so 2, 3 जा 6, minus 4 वन जा 4, plus minus minus 1 जा 1, so 6 minus 4 minus 1 is 1. अब निकालना है C transpose, तो उसके लिए सबसे पहले हम C find करेंगे, तो यहाँ पर सबसे पहले 2 को लेंगे, तो यह आ जाएगा 2, 1, 1, 2, plus का, फिर minus का, 3, 1, 2, 2, फिर plus का, 3, 2, 2, 1, फिर minus का, तो 3 लेंगे, तो आ जाएगा, 1, 1, 1, 2, plus, तो आ जाएगा, 2, 1, 2, 2, minus, 2, 1, 2, 1, यहाँ पर 2 लेंगे, इसे हटाएगे, तो यह वाला कॉलम और रो खतम होगी, तो अंतर आ जाएगा, 1, 1, 2, 1, फिर अब 1 को लेंगे, तो रो और कॉलम खतम होगी, तो हमारे पास आ जाएगा, 2, 1, 3, 1, और फिर 2 को करेंगे तो यह row and column again खतम होगा तो आ जाएगा 2, 1, 3, 2 और यह plus, minus, plus ठीक है तो अब इसे multiply करना है तो 2, 2s are 4 तो हम यहाँ पर यह लिख सकते हैं यह आ जाएगा 3 फिर आ जाएगा 4 फिर आ जाएगा minus का 1 फिर यह 2, 1s are 2 फिर 1, 1s are 1 तो आगया 2, minus 1 is 1 फिर 2, 2s are 4, minus 2, 1s are 2 तो यह आएगा 2 फिर 2, 1s are 2, minus 2, 1s are 2, तो यह आगया 2, minus 2 is 0 फिर 1, 1, 1, minus 2, 1, 2 is minus 1 फिर 2, 1s are 2, minus 3, 1s are 3, तो यह आएगया minus 1 फिर 2 तूजा 4 माइनस 3 बनसा 3 तो 4 माइनस 3 इस 1 अब यहां पर हम पहले इसे ट्रांसपोस में चेंज करने से पहले इसके साइन्स चेंज करेंगे तो इसके साथ प्लस है तो यहां पर 3 के साथ प्लस ही है अब यहां माइनस है तो इसके साथ माइनस आ जाएगा पिर प्लस है यहाँ पर minus आ जाएगा 2 के साथ plus है 0 के साथ sign लगाने की ज़रूरत नहीं है फिर plus है फिर minus minus plus हो जाएगा और यह plus ही है so C का transpose is equal to 3 minus 4 minus 1 minus 1 2 0 minus 1 1 and 1 अब C transpose निकल आया इसे हमने 1 से multiply करना है तो answer जो है वो same ही आएगा क्योंकि हमने इसे 1 से multiply करना है बठा में से फिर भी करते हैं प्रॉपर तरीके से जिसना से inverse निकालना है हमें A inverse is equal to 1 upon determinant of A multiply by C transpose so 1 upon 1 multiply by C transpose आया है हमाई पास 3 minus 1 minus 1 minus 4 2 1 and minus 1 0 1 तो multiply करेंगे तो हो जाएगा ये 3 1s are 3 1 1s are 1 minus का ही रहेगा ये भी minus का रहेगा ये minus का 4 2 1 minus 1 0 0 1 answer तो इस तरह से जो B जो था वो A inverse के equal था तो उमीद करती हूँ कि कुशन आपको अच्छे समझ आ गया होगा अगर अच्छे समझ आया हो आपने का नहे वीडियो को like, share and channel पर new है तो subscribe किये बग्यर मत चाहिएगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए Allah हाफेज झाल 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 झाल